हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत करता हूँ एक बार फिर से अपनी एक और नई इंफॉर्मेटिव वीडियो में। तो आज की जो वीडियो है वो सभी के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट होने वाली है, चाहे वो स्टडी करें या फिर जो आपके फैमिली मेम्बर्स हैं या फिर आपके बच्चे हैं, तो आपके लिए भी ये जो वीडियो है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है। क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपना 10th और 12th के बाद कैरियर कैसे चुन सकते हैं। क्योंकि जो 10th class होती है उसके बाद हमें कन्फ्यूज़न होती है कि हमें कौन सा कोर्स करना चाहिए या 12th के बाद हमें कौन सा कोर्स करना चाहिए। तो मे बी ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहने वाली है, जिससे कि आपको अपना कैरियर डिसाइड करने में काफ़ी सो चीज़ें हैं वो समझने में आसान हो जाएगी कि हमें कौन सा कोर्स करने के बाद या कौन सा स्ट्रीम चूज़ करने के बाद कौन सा कोर्स आगे करना चाहिए। तो ये जो वीडियो है वो 10th class के बाद क्या करना चाहिए, 12th के बाद क्या करना चाहिए, और इसके अलावा मैं आपको बताऊंगा कि क्या 10th पास करने के बाद हमें जॉब मिल सकती है, वो भी गवर्नमेंट जॉब, वो भी मैं आपको वीडियो में बताऊंगा। तो ये सारी चीज़ें आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। तो काफ़ी सारे जो स्टूडेंट्स होते हैं वो 10th के बाद एक्साइटेड रहते हैं या 12th के बाद एक्साइटेड रहते हैं कि हमें क्या स्ट्रीम लेना चाहिए, कौन सा कोर्स करना चाहिए। तो ये सारी चीज़ें करने के बाद वो आपस में डिस्कस भी करते हैं कि हमें फ्रेंड के साथ डिस्कस करते हैं, वो जो भी एक फ्रेंड ने रखना हो वो दूसरे फ्रेंड भी रख लेते हैं। बट आपके मन में या आपकी फैमिली में या जो भी आपको लगता है कि हमें ये कोर्स करना चाहिए या दो तीन ऑप्शन है वो उनमें से क्या कोर्स करना चाहिए, उसमें आप कन्फ्यूज़न है, तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगी। तो चैनल में अगर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, और वीडियो अच्छी लगेगी तो वीडियो को भी अपने सभी के साथ ज़रूर इसे शेयर कर देना, जिससे उनको भी काफ़ी सारी जो चीज़ें हैं वो इन्फॉर्मेशन जो है वो मिल सके। तो चलिए मैं वीडियो को शुरू करता हूं। तो यहाँ पर मेरे पास एक PDF है, इसका लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, जिससे कि आप बाद में आराम से सारी जो चीज़ें हैं वो देख सकते हैं। तो देखिए ये जो PDF है ये पंजाबी में है, बट मेरी जो लैंग्वेज है वो हिंदी में है। तो यहाँ पे मैं क्लियर कर दूँ, जो मेरे पहले से सब्सक्राइबर हैं उनको पता है मैं हिंदी में, ये जो मेरा चैनल है हिंदी में है। तो जो नए सब्सक्राइबर हैं उनको मैं बता दूँ कि क्योंकि जो मेरे चैनल का थीम है वो जहाँ जो लैंग्वेज है वो मैंने हिंदी सेलेक्ट की हुई है, इसलिए मुझे हिंदी में यहाँ पे स्पीक करना पड़ता है। बट जो PDF है वो पंजाबी में है, इसलिए आपको थोड़ा सा प्रॉब्लम हो सकती है क्योंकि PDF पंजाबी में है, मैं हिंदी में बोलूँगा। बट फिर भी आपको सभी जो चीज़ें हैं वो मैं क्लियर करूँगा, समझाऊँगा, क्योंकि सभी जो स्टूडेंट्स हैं या जो फैमिली मेम्बर्स हैं या पेरेंट्स हैं या जो भी बड़े देख रहे हैं ये वीडियो, उन्होंने भी हिंदी पढ़ी होगी या हिंदी में भी आप न्यूज़ सुनते ही हैं। तो सारी चीज़ें आपको मैं क्लियर करूंगा, हर पॉइंट आपको क्लियर करूंगा। फिर भी कोई डाउट रहेगा तो कमेंट सेक्शन में आप पूछ सकते हैं। तो यहाँ पर जैसे सब्जेक्ट दिया गया है तो मैं सब्जेक्ट वाइज सारी चीज़ें आपको क्लियर करूँगा।
तो यहाँ पर आपको सब्जेक्ट पहले देखिए, मैंने जो विषय यहाँ पे लिखा है कि दसवीं और बारहवीं कक्षा पास करने के बाद हमें कौन से कोर्स करने चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे मोस्ट इम्पोर्टेंट जो चीज़ है कि दसवीं के बाद तो देखिए मेनली हम इलेवंथ कर लेते हैं, ट्वेल्थ कर लेते हैं, बट इसके अलावा भी बहुत सारे जो कोर्स हैं वो हम कर सकते हैं, वो इस वीडियो में आपको मैं बताऊंगा। इसके अलावा जब हम 12th कर लेते हैं तो उसके बाद हमें ज़्यादातर तो ऑप्शंस रहती हैं कि हमें graduation करनी चाहिए, ठीक है, या graduation कर सकते हैं, बट उसके अलावा भी बहुत सारे जो कोर्स है वो हम कर सकते हैं। वो डिपेंड करेगा हम कौन सी स्ट्रीम ली है, हमें कौन सी स्ट्रीम के बाद क्या कोर्स करना है, वो सारी चीज़ें मैं आपको यहाँ पे बताऊंगा। तो देखिए सबसे पहला जो टॉपिक है वो है दसवीं के बाद हमें क्या करना है। उसके बाद 12th के लिए यहाँ पे काफ़ी सारे जो टॉपिक हैं, क्योंकि 12th में काफ़ी सारी जो स्ट्रीम्स है वो होती हैं, मेडिकल स्ट्रीम है, non medical, commerce, vocation, humanities जिसे हम आर्ट्स ग्रुप कहते हैं। तो मेडिकल के बाद क्या करना है, नॉन मेडिकल के बाद क्या करना है, कॉमर्स के बाद क्या करना है, वोकेशनल के बाद क्या करना है और ह्यूमैनिटीज़ यानी आर्ट्स के बाद क्या करना है, ये सारे टॉपिक इस वीडियो में कवर होंगे। तो दसवीं के बाद क्या आपको नौकरी मिलेगी वो भी मैं आपको जरूर बताऊंगा, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले हम बात करेंगे दसवीं के बाद हम क्या कर सकते हैं। तो देखिए इलेवन ट्वेल्थ तो कर ही सकते हैं। इसके अलावा एक IT institutes होते हैं जहाँ पर हमें काफ़ी सारे जो कोर्स है वो करवाए जाते हैं, जिनकी बेस पर हमें जॉब्स मिलती है। तो यहाँ पे आप जो लिंक है वो दिए गए हैं, यहाँ पर list of I T I entrance test जिसे हम जे ई टी कहते हैं, या लिस्ट ऑफ कोर्स के यहाँ पे आपको लिंक भी मिल जाएंगे ये वेबसाइट ओपन करने के बाद। तो अभी हम देखते हैं क्या क्या दसवीं के बाद क्या क्या कोर्स है। तो देखिए सबसे पहला जो कोर्स है वो है मोटर मैकेनिक का। तो इसका जो ड्यूरेशन है वो यहाँ पे लिखा है, आप यहाँ से देख सकते हैं। तो योग्यता सारी जो क्वालिफिकेशन है वो दसवीं, ये मैं आपको पहले से बता देता हूँ। तो यहाँ पर सिर्फ मैं आपको कोर्स के नाम बताऊँगा। रेफ्रिजरेटर, एयर कंडीशनर का कोर्स है, मैकेनिस्ट का कोर्स है, टर्नर का, रेडियो टीवी मैकेनिक का कोर्स है, सर्वेयर का कोर्स है, ड्राफ्टमैन सिविल का कोर्स है, ड्राफ्टमैन मैकेनिकल का कोर्स है, ठीक है। उसके बाद fitter, plumber, electricians, diesel mechanic, cutting tailoring, steno अंग्रेजी typing, welder, computer hardware, carpenter, tractor mechanic, ठीक है। तो ये जो कोर्स है ये एक एक साल के हैं, बाकी ऊपर वाले दो दो साल के थे, ठीक है। तो ये काफ़ी सारे कोर्स हैं जो आप कर सकते हैं। तो आपके इंटरेस्ट के ऊपर है, आपको कौन सी स्ट्रीम में या कौन से कोर्स में इंटरेस्ट है वो आप कर सकते हैं, ठीक है। तो आपको 10th के बाद अगर आप ये कोर्स कर लेते हैं दो साल का, एक साल का, तो आपको जॉब्स मिलेगी, गवर्नमेंट जॉब भी मिल सकती है आपको, ठीक है। तो चलिए अब बात करते हैं दाखिला लेने का क्या प्रोसेस है। देखिए मैट्रिक के आधार पर आपकी जो नंबर है उसके आधार पर आपकी जो इसमें एडमिशन जो है वो होती है। तो हर साल जून जुलाई के महीने में जो न्यूज़पेपर्स होते हैं इसके लिए एडवर्टाइजमेंट जो है वो दे दी जाती है। तो दसवीं के बाद आपको जो कोर्स जैसे मैंने बताया यो वो टेक्निकल कोर्स हैं या फिर डिप्लोमा कोर्स हैं, ठीक है। एक टेक्निकल कोर्स होते हैं और एक डिप्लोमा कोर्स होते हैं, ठीक है। तो जो डिप्लोमा कोर्स है यहाँ पे देख सकते हैं थर्टी वन डिप्लोमा कोर्स हैं और एक सौ तिरानवे तिरवंजा जो है वो पॉलिटेक्निकल कॉलेज में कोर्स हैं और छियासठ हज़ार जो सीटें हैं वो अलग अलग डिप्लोमा कोर्सेज के लिए अवेलेबल हैं। तो बहुत तकनीकी संस्था जिसे हम पॉलिटेक्निकल कॉलेज भी कहते हैं, ठीक है। तो उसमें आपको क्या क्या कोर्स देखने को मिलेंगे, वहाँ पर इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग, ठीक है, तो ये तीन साल की होती है, सिविल इंजीनियरिंग है, mechanical engineering, production engineering, Mechanical engineering tool and die technology ये तीन साल की है और ये जो है ये चार साल की है। उसके बाद कंप्यूटर इंजीनियरिंग कर सकते हैं, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी है, ये तीन साल की है। ये इलेक्ट्रॉनिकल इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशन है, इलेक्ट्रॉनिक टेली कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग है, ये तीन साल की है, ठीक है। इसके अलावा fashion designing, garment knitting, leather technology, modern office tool है, library information science, medical lab technology, textile design, textile technology है, chemical engineering, plastic technology, automobile engineering. तो ये बहुत सारे जो कोर्स हैं वो आपको पॉलिटेक्निकल में देखने को मिलेंगे। तो इसमें आप कैसे एडमिशन ले सकते हैं? तो देखिए इसके लिए जॉइंट एंट्रेंस एग्जाम लिया जाता है जिसे हम जे ई टी कहते हैं, ठीक है। तो ये Punjab state board of technical education की तरफ से अप्रैल मई जून महीने में लिया जाता है। तो ये कोर्स क्लियर करने के बाद आप जितने भी यहाँ पे मैंने कोर्स बताए हैं आपको, उसमें आप एडमिशन ले सकते हैं अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग, ठीक है। तो अगर आपने टेंथ की है, वोकेशनल पास की है और I T I पास की है तो आप लेटरल एंट्री भी ले सकते हैं, ठीक है। तो लेटरल एंट्री आपको सेकेंड ईयर में मिल जाएगी अगर आपने ट्वेल्थ वोकेशनल पास या I T I पास की हुई है, ठीक है। तो इसके अलावा ये वेबसाइट है, यहाँ पे आपको इन्फॉर्मेशन जो है मिल सकती है। इसके अलावा आप क्या कर सकते हैं, इसके अलावा आप छः साल का बी एस सी कोर्स कर सकते हैं एग्रीकल्चर का। इसके अलावा छः साल का B S C home science का कोर्स कर सकते हैं, ठीक है। तो ये सारे कोर्स जो है वो टेंथ लेवल के हैं, ठीक है। तो ये वेबसाइट है एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट। चलिए अभी हम बात करते हैं ट्वेल्थ के बाद, ठीक है, क्या कोर्स कर सकते हैं आप। मेडिकल के बाद सबसे पहले बात करते हैं मेडिकल स्ट्रीम के बारे में। तो देखिए मेडिकल स्ट्रीम में यहाँ पे आप arm force medical college Poona Maharashtra, यहाँ पे एडमिशन ले सकते हैं, ठीक। यहाँ पे आपको क्या क्या कोर्स देखने को मिलेगा, M B B S C, B S C, nursing, post graduate course है, पी जी डिप्लोमा है, सुपर स्पेशलिस्ट कोर्स है, पैरामेडिक पैरामेडिकल कोर्स है। एम बी बी एस में दाखिला लेने के लिए आपको E I P, P M P, ठीक है, ऑल इंडिया जी जो एंट्रेंस एग्ज़ाम होता है ये क्लियर करना होता है, उसके बाद आपकी जो एडमिशन है वो होती है, ठीक है। तो यहाँ पर कुछ आपके लिए क्या क्या चीज़ें जो सहूलतें मिलेंगी, फ़ीस माफ़ होगी, हॉस्टल खर्चा माफ़ होगा, खाना, छुट्टियों के दौरान घर आना जाना, रेल सफ़र, तो यहाँ पर आपको बारह बारह हज़ार की किताबें मिलेंगी, पहले साल आपको यूनिफॉर्म छः हज़ार की मिलेगी, ठीक है, बाकी सालों के लिए आपको बारह सौ पचास रुपये मिलेंगे। तो ये जो मैंने आपको ऊपर कोर्स कॉलेज बताया है, तो यहाँ पे ये फैसिलिटीज़ आपको मिलेंगी, ठीक है। तो अभी मेडिकल के बाद वो क्या क्या कर सकते हैं, एम बी बी एस कर सकते हैं, B D S, B V S C कर सकते हैं, बी ए एम एस कर सकते हैं, बी टेक कर सकते हैं खेती बाड़ी में, बी फार्मेसी कर सकते हैं, बी एम एल टी कर सकते हैं, डिप्लोमा इन ट्रैवल टूरिज्म कर सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा बी एस सी, ठीक है, इसमें काफ़ी सारी चीज़ें हैं आपको देखने को मिलेंगी, उसमें भी काफ़ी कैटेगरीज हैं, ठीक है। एम एस सी कर सकते हैं, इसमें applied science, chemistry, botany, zoology, ये भी काफ़ी सारी हैं, ठीक है। इसके अलावा आप डिप्लोमा कर सकते हैं, ठीक है, और भी काफ़ी सारी चीज़ें हैं, पैरामेडिकल कोर्स जो है वो आप कर सकते हैं, ठीक। ये सारी चीज़ें जो आपको मेडिकल में करने को मिलेंगी मेडिकल के बाद। उसके बाद है नॉन मेडिकल के बाद आप क्या कर सकते हैं। नॉन मेडिकल के बाद आप जे ई टी, जिसे हम जॉइंट इंजीनियरिंग एग्जामिनेशन कहते हैं, वो कर सकते हैं। उसके बाद आपको बी ई बी टेक, यहाँ पे काफ़ी चीज़ें हैं आपको, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, सिविल, पेट्रोलियम, तो ये बहुत सारे जो आपके चॉइस की या आपके अकॉर्डिंग होंगे वो आप यहाँ से चुन सकते हैं नॉन मेडिकल के बाद। इसके अलावा नॉन मेडिकल के बाद आप बीएससी कर सकते हैं। नॉन मेडिकल में physiotherapy, urban planning, multimedia design, fashion technology, airline, tourism, food tech, तो ये सारी चीज़ें आप कर सकते हैं नॉन मेडिकल के बाद। इसके अलावा 12th के बाद आप क्या कर सकते हैं, कोई भी कोर्स किया है आपने तो आप नेशनल डिफेंस एकेडमी ज्वाइन कर सकते हैं, यूपीएससी के एग्ज़ाम दे सकते हैं, ठीक है। ये दो बार होता है, मई दिसंबर में होता है, ठीक है। फिर फरवरी सितंबर में इसका एग्ज़ाम होता है, एनडीए का आप एग्ज़ाम दे सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा और भी काफ़ी सारे जो एग्ज़ाम है वो आप दे सकते हैं। एनडीए जिसे हम नेशनल डिफेंस एकेडमी कहते हैं, ये सारी चीज़ें आपको PDF में मिल जाएंगी, ठीक है। तो यहाँ पे भी अलग अलग है, ऑफिसर एंट्री है, सेंटर एंट्री है, तो ये सारी अलग अलग चीज़ें हैं, ठीक है। तो ये आप दे सकते हैं। इसके अलावा आप आर्मी में आर्मी में डायरेक्ट भर्ती हो सकते हैं। आर्मी में आपको जो 10th base पे काफ़ी सारे आपको कोर्स जो आर्मी में भर्ती होने के लिए मिलेंगे, जनरल ड्यूटी के लिए, क्लर्क के लिए, स्टोर कीपर, तकनीकी, नर्सिंग सहायक। तो जैसे मैंने 10वीं के आपको ऊपर कोर्स बताए हैं तो वो भी आर्मी में उनकी जो पोस्टें जो है वो निकलती है, तो वहाँ पर आर्मी में भी आप जा सकते हैं। अगर आप एनसीसी कैडेट हैं तो आपको एक्स्ट्रा मार्क्स जो भी दिए जाते हैं आर्मी में, एयरफोर्स में, नेवी में, ठीक है। तो उसके अलावा कॉमर्स के बाद क्या कर सकते हैं, तो देखिए कॉमर्स के बाद आप डिग्री कोर्स कर सकते हैं, बी कॉम कर सकते हैं, बी ऑफ अकाउंटेंसी कर सकते हैं, finance, B F business management, तो ये काफ़ी सारे कोर्स हैं, B S C state, B S C home science, तो ये सारे कर सकते हैं आप कॉमर्स के बाद। इसके अलावा 12th के बाद आप डिप्लोमा कोर्स कर सकते हैं, डिप्लोमा इन प्रिंट वेब कर सकते हैं, डिप्लोमा इंजीनियरिंग इन जर्नलिज्म कर सकते हैं, पब्लिशिंग कर सकते हैं, प्रिंटिंग में कर सकते हैं। तो इसके अलावा जनरल डिप्लोमा कर सकते हैं, ठीक है, एयर टिकट है, एनिमेशन, एविएशन का काउंसलिंग, ठीक है। तो मैं PDF आपको लिंक प्रोवाइड कर दूंगा, वहाँ से आप आराम से इसको देख सकते हैं। कॉमर्स के बाद आप सीपीटी कर सकते हैं, सीए कर सकते हैं, अकाउंटेंसी कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद ह्यूमैनिटीज़ के बाद आप क्या कर सकते हैं, ह्यूमैनिटीज़ के बाद यानी कि आर्ट्स के बाद आप diploma in post management, apiculture, food, तो ये सारे कोर्स जो है वो आप कर सकते हैं। उसके बाद आप जो एलएलबी कर सकते हैं, ठीक है। तो इसके अलावा आप रेलवे में जॉब्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो इसमें भी आपको 10th level पर, जैसे मैंने आपको बताया कि अब जो बात आती है कि क्या 10वीं के बाद आपको जॉब्स मिल सकती हैं, तो देखिए इंडियन रेलवे में 10th level पर काफ़ी सारी जो पोस्टें हैं वो निकलती हैं। इसके अलावा पोस्ट ऑफिस में काफ़ी सारी जो पोस्टें हैं वो निकलती हैं। पोस्ट ऑफिस में भी आप अप्लाई कर सकते हैं, वहाँ पर भी 10th base पे मेरिट के आधार पर आपको गवर्नमेंट जॉब जो है वो मिल सकती है। तो ये काफ़ी सारे जो लिंक्स है वो यहाँ पे प्रोवाइड किए गए हैं। न्यूज़पेपर की कटिंग यहाँ पे कौन कौन से न्यूज़पेपर में आते हैं, ठीक है, कोर्स के लिए, एम्प्लॉयमेंट के लिए, तो वो यहाँ पे सारी चीज़ें जो है वो आपको दी गई हैं। तो ये आप PDF डाउनलोड कर सकते हैं, उसमें सारी आपको जो इन्फॉर्मेशन है वो मिल जाएगी। तो अगर आप सिर्फ 10th class में ही अच्छे नंबर लेते हैं, यानी कि मेरिट अगर आपकी अच्छी होगी तो आपको काफ़ी जगह पर जो जॉब्स है वो मिल सकती है। कहाँ कहाँ पे मिल सकती है? देखिए, जैसे मैंने अभी आपको बताया, आपको रेलवे में मिल सकती है, पोस्ट ऑफिस में मिल सकती है, आर्मी में मिल सकती है। इसके अलावा और भी काफ़ी सारे जो जो एम्प्लॉयमेंट होती है वहाँ पे आपको क्लास फोर की जो आपको जो वैकेंसी है वो निकलती है, वहाँ पे आप अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, आपको कोर्ट्स में कचहरी जिसे हम कहते हैं वहाँ पे भी टेंथ लेवल की जो पोस्टें हैं वहाँ पे निकलती हैं। तो अगर आप दसवीं में अच्छे नंबर लेते हैं तो सिर्फ दसवीं करने के बाद भी आपको जॉब जो है वो मिल सकती है। बाकी डिपेंड करता है आपका मेरिट लेवल क्या है और आप एंट्रेंस एग्जाम अगर कोई होता है उसमें क्वालिफाई करते हैं या नहीं करते हैं। तो होप आपको ये जो वीडियो है अच्छी लगी होगी, काफ़ी इन्फॉर्मेटिव वीडियो थी। आपको टेंथ और ट्वेल्थ के बाद क्या कोर्स करना चाहिए, अगर कोई कन्फ्यूज़न है तो आप इस PDF से क्लियर कर सकते हैं। फिर भी कोई डाउट है तो आप मुझे कॉन्टेक्ट कर सकते हैं इन्फॉर्मेशन देने के लिए। टेलीग्राम पर हूँ मैं और इंस्टा पर भी हूँ, तो व्हाट्सअप चैनल भी है हमारा, वहाँ पे आप हमें कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। जहाँ पे भी आपको ईजी रहेगा आप हमें पूछ सकते हैं, किसी भी तरह की कोई क्यूरी होगी। तो आज की इस वीडियो में ये सारी इन्फॉर्मेशन थी। जल्दी मिलूंगा।